नमस्कार दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं लाइनमैन और ELECTRICIAN का मॉक टेस्ट नंबर 21। सो, इससे पहले हमने 20 मॉक टेस्ट और 600 से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। तो अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो उन्हें एक बार देख ले, डेफिनेटली आपको वहाँ से एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, डीसी मोटर द्वारा उत्पन्न यांत्रिक शक्ति अधिकतम होती है जब डैश होता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, back EMF प्रयुक्त वोल्टता से आधा होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इंडक्शन मोटर की प्लगिंग को कार्यरत किया जाता है जब डैश होता है। आपके ऑप्शन है किसी भी दो स्टेटर फेस के सप्लाई टर्मिनल का आदान प्रदान किया जाता है, दो स्टेटर टर्मिनल को एक साथ छोटा कर दिया जाता है, किसी भी स्टेटर टर्मिनल को डीसी स्रोत के साथ जोड़ा जाता है, किसी भी स्टेटर टर्मिनल का अर्थिंग किया जाता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, किसी भी दो स्टेटर के सप्लाई टर्मिनल का आदान प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में उत्पादित टॉर्क डैश है। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर है option number A, stand still पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के वर्ग के सीधे अनुपात में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चार ध्रुव थ्री फेज 50 हर्ट्ज स्टार से जुड़ी इंडक्शन मोटर में 5% पूर्ण लोड स्लिप है तो मोटर की पूर्ण भार गति डैश है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1425 आरपीएम। ठीक है, स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आप ऑप्शन को देख लें। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रोटर के स्लॉट समानांतर है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डीप बार इंडक्शन मोटर में स्किन प्रभाव अधिकतम होता है जब रोटर स्टैंड स्टिल पर होता है, इसकी अधिकतम गति पर चलता है, बिना लोड पर चलता है, आधे लोड पर चलता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है option number A, stand still पर चलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इंडक्शन मोटर के स्टेटर फ्रेम में सिलिकॉन स्टील के टुकड़े आमतौर पर डैश मोटाई के साथ होते हैं। तो बताया इसका क्या आंसर है?
तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 0.5 mm ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि डीसी मोटर का घुमावदार क्षेत्र उल्टा होता है तो मोटर डैश दिशा में चलेगी। तो बताया ऐसा क्या आंसर है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विपरीत दिशा में चलता है। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बहत्तर कॉइल्स वाले डीसी मशीनों के लिए कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या डैश है। तो बताया ऐसा क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 72 ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि डीसी शंट जनरेटर 9 एम्पियर पर 1.8 केडब्ल्यू का भार प्रदान करता है और शंट करंट 1 एम्पियर है तो आर्मेचर करंट डैश है। तो बताया ऐसा क्या आंसर है? राइट आंसर है option number D 10 ampere. ठीक है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिंक्रोनाइजेशन चलने वाली पावर सिस्टम वाले ऑल्टरनेटर के निम्न में से किस पैरामीटर से मेल खाने की प्रक्रिया है? तो बताया इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर है option number D, all of these. Next question हमारा, गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के सिद्धांत का उपयोग डैश में होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जनरेटर्स। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ड्रम प्रकार के डीसी आर्मेचर वाइंडिंग में कॉइल साइड के संदर्भ में बैक पिच और फ्रंट पिच डैश होनी चाहिए। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दोनों विषम। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डीसी मशीन के आर्मेचर एमएमएफ को डैश वेवफॉर्म के रूप में अनुमानित किया जाता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, त्रिकोणीय। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डैश जनरेटरों के संतोषजनक समानांतर ऑपरेशन के लिए इक्वलाइजर बार होना अनिवार्य है। तो पता है इसका क्या आंसर है? आपका ऑप्शन है DC series, DC shunt, over compound DC, under compound DC, A and C both. तो इसका राइट आंसर होगा option number D, A and C both. ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक शेडेड पोल मीटर में शेडिंग कॉइल का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, घूमने वाला चुंबकीय फील्ड उत्पन्न करना। ठीक है?
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डीसी मोटर के फ़ील्ड कॉइल आमतौर पर डैश के बने होते हैं। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कॉपर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बिजली से चलने वाले खिलौनों में आमतौर पर डैश मोटर होता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, shaded pole motor. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, capacitor start induction run motor में मुख्य और सहायक वाइंडिंग को डैश पर रखा जाता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है option number D, 90 degree electrical दूर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से किसमें उभरे हुए पोल का इस्तेमाल किया जाता है? तो बताया इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर है option number D, shaded pole motor. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रोल शाफ्ट को मदद करने के लिए इस्तेमाल होने वाली बेरिंग आमतौर पर डैश होती है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है option number A, ball bearing. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फेस मोटर की प्राइमरी वाइंडिंग कहाँ होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रोटर का निचला हिस्सा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसी मोटर में घूमने वाली चुंबकीय फ़ील्ड की रफ्तार को डैश कहा जाता है। आपके ऑप्शन है slip speed, synchronous speed, running speed, variable speed, asynchronous speed. तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर होगा option number B, synchronous speed. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से कौन से वायर का इस्तेमाल आमतौर पर पावर पोल और वेदर हेड के बीच सिंगल फेज सर्विस ड्रॉप कंडक्टरों में किया जाता है? तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर होगा option number A, triplex wire. ठीक है, तो दोस्तों सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आईसीडीपी स्विच डैश के साथ सीधे तौर पर जुड़ा हुआ होता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, न्यूट्रल और फ़ेज़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, high pressure mercury vapour lamp का इस्तेमाल डैश के लिए किया जाता है। आपके ऑप्शन है सड़कों पर बिजली की व्यवस्था, घरों में बिजली की व्यवस्था, लेबोरेटरी में बिजली की व्यवस्था, क्लासरूम में प्रकाश की अवस्था। तो बताया इसका क्या आंसर है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सड़कों पर बिजली की व्यवस्था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फ्लोरोसेंट ट्यूब के पूरे स्टार्टर में कैपेसिटर का कार्य क्या है? तो बताया इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर है option number B, radio interference से बचना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गीली त्वचा का प्रतिरोध मान लगभग डैश होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हजार ओम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इलेक्ट्रिक आयरन में थर्मोस्टेट तापमान को नियंत्रित करने के लिए डैश का इस्तेमाल करता है। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है option number D, bimetallic strip. Next question हमारा, सबमरीन के प्रयोजन से इस्तेमाल होने वाले केबल डैश के होते हैं। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ट्रोपोड्योर केबल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अगर एक 20 किलोवाट के बड़े आकार का मोटर चालू होने पर निरंतर 15 किलोवाट का लोड खींचता है तो मोटर का डिमांड फैक्टर डैश होगा। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 75%। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डाइवर्सिटी फैक्टर का व्युत्क्रम क्या है? आपके ऑप्शन है संयोग कारक, फॉर्म कारक, पावर कारक, मांग कारक, आवंटन कारक। तो बताया इसका क्या आंसर है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, संयोग कारक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, 33 किलो वोल्ट तक की वोल्टेज मात्रा के लिए ओवरहेड लाइंस हेतु निम्न में से कौन सा इंसुलेटर प्रयोग किया जाता है? तो बताया इसका क्या आंसर है? बताइए। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पिन प्रकार का इंसुलेटर। ठीक है, तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक उप परिपथ में अधिकतम कितने बिंदु पंखे और सॉकेट आउटलेट्स जोड़े जा सकते हैं? आपके ऑप्शन है पाँच, दस, बीस, तीस, चालीस। तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के हमारे most important question. I hope आपको इस सेशन पसंद आया होगा। सो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको इस सेशन कैसा लगा। सो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।